हम सभी का घर अलग-अलग होता है घर को सजाने का तरीका भी हम सब का अलग-अलग होता है बट घर में छोटे-मोटे चेंजेस करते हैं हम सभी को बहुत पसंद होता है क्योंकि जरूरी है है ना चेंज करने से उस जगण को बिलकुल फ्रेश लुक मिलता है और बहुत अच्छी अच्छी वाइबस भी आती है तो मैंने भी आज अपने डानिंग इरिया का लुक बिलकुल चेंज कर दिया है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया आई होप आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगा सो हें फ्रेंड आइम रूपा वलकम टू मैं चानल आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे सो चलो आज के इस इंट्रेस्टिंग से वीडियो को स्टार्ट करते हैं इडियो और यह बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है तो मैं डाइनिग टेबल को नशिफ्ट नहीं कर पा अधि धर से उधर तो यही पर यह फिक्स रहेंगे और इनके चेरिश के लिए मैं यूज़ करती हूँ चेर कवर जो की काफी ज़्यादा हेलफुल होते हैं महत कम तो मैं इनको यूज कर रही हूं करीब देर साल हो गया है मुझको यूज करते हुए डिवाइन ट्रेंड से मैंने और किया था और बहुत ही ज्यादा बेस्ट पर्चेस मुझे लगा और चेयर का लुक बिल्कुल चेंज जाता है और थोड़ा सा अगर आप इसको हटाओ गे न तो डाइनिंग टेबल के कवर शेयर कवर बहुत जादा ट्रेंड कर रहें इंस्टाग्राम में और पहुत लग यूज भी कर रहे हैं और यह कोई प्रोमोशनल वीडियो नहीं है सो मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूं बहुत टाइम हो गया मुझे एक्श्य पड़ेगी आपके शेयर सेफ रहेंगे डश्ट फ्री रहेंगे क्लीनिंग के लिए ना मैं हमेसा पुराने हैंकिस का यूज करती हूं कि वह छोटे से होते हैं सौफ्ट से होते तो बड़ा अच्छा लगता ग्लास वगरा को साफ करना तो जैसे मैं फ्रीज के बाहर वाल ए अब आजाते हमारे में चीज में जो डाइंग टेबल का लुग बिल्कुल चेंज करने वाला है तो जैसे चेयर कवर्स के साथ डाइंग टेबल के लिए कवर आते हैं सेट में आते हैं बट अगर आप अलग से लोगना तो थोड़ा सा मुझे एक्सपेंसिव पढ़ रहा था और मुझे बहुत अच्छा लगा इसका प्रेंट मुझे वाइट में ही चाहिए था और मुझे वाइट में मिल गया इस टाइप का अब हमें इसको कवर करने के लिए कुछ चाहिए तो उसकी लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे जो नॉर्मल ट्रांस्पारेंट कवर्स आते ने टेबल के लिए तो बस मैंने वही उसका यूज किया है बिलकुल ट्रांस्पाररेंट है कोई प्रिंट नहीं है मैंने औपलाइन लिया है अच्छी quality का plastic है तो जल्दी खराब नहीं होगा तो बस इसको मैंने इसके उपर बिचा दिया और आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है देन मेरे पास था ये six pieces का placement जो कि इस वाले print में है एक पर ये print बहुत ज़्यादा चल रहा था तो मेरे पास भी है तो इनको अब मैं as a placement यूज नहीं करना चाहरी थी तो इसको मैं यूज कर रही हूँ डारिंग टेबल में as a runner और ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वा यहां पर मैंने इसको बस ऐसे सिंप्ली रखा है ताकि मैं कभी और इनका यूज कर सको किसी और तरीके से आप चाहो तो इनको अटाच कर सकते हो ग्लूगन के हैं से और यह बहुत ही बढ़िया रणर बनके रेडी हो जाएगा इस टाइप के जो बास्की होते है ना फ्रूट बास्केट वो भी बहुत जाद अच्छे लगते हैं देखने में तो यह मैंने पर्चिस किया था जब हम दिखा गये थे ना वहां से मैंने पर्चिस किया था ओनली 50 रुपीज में और यह बहुत जादा तो स्ट्रॉंग नही चुरू बताईएगा था अब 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 कर दो अब कर दो दो आए अब हमसे मुझे पार्सनल रसीव हो गया तब ही तो चलो इसको भी अन्बॉक्स कर लेते हो देखते हैं इसमें क्या है तो मैंने मंगाया थे कुछ स्कीन केर प्रोड़क्ट और जबी मुझे स्कीन केर प्रोड़क्ट मंगाना होता ना तो मैं एमाजॉन से ही मंगाती हो तो सबसे पहला इसमें निकला है मिनेमलिस्ट का संस्क्रीन जो की है 50 SPF अगर आपकी ड्राय स्कीन है तो आप यह वाला सं सिर्म 20% बितामिन सी होता है इसमें काफी अच्छा लगता है मुझे बहुत टाइम्स मैं यूज कर रही हूं और उसके बाद खादी नैच्रल का है यह सिका काई वाला शैंपू बहुत अफोरड़बल प्राइस में अच्छी शैंपू आपको मिल जाती एंटी डेंडर होता अब भी बनाना था मुझे शाम का नाज था अपने बेट्टू के लिए तो मैंने सुझा क्यों आपके साथ विरैश्य पी शेयर किया जाए क्योंकि बहुत ही जल्दी बन जाता है यह और आपको बहुत फटाफट से बनेगा बहुत तेस्टी भी लगता है बच्चों को बह आपके हो तो मैंने शोड़ लिया है तो लेगे सूझी जितना सूझी आप ले अपकरिए को या फिर एक मुठी पूहा ले सकते हो आपकर्ते सॉफटनेस के लिए बहुत अच्छा सॉफ्टनेस देता है और आप चाहो तो इसमें दही भी आट कर सकते हो मैंने यापे दही आ भी नहीं लाने वाला तो मैंने सिंपली यही दो इंग्रीडेंट लिया है आज और बनाया है और बिलीव नहीं करोगे दही का कोई भी जरुरत नहीं पड़ा यहां पर अगर आप दही नहीं लेना चाहते तो बिल्कुल भी यह ऑप्शनल है और गुन-गुने पानी से आप इ जो भी बोल जो बोलते हम छिलका नंच चाहि데 है customer डेल पर कोई साथ भी आप्णा ले सकते हो याप फिर आरओं का तवा क्यां करती हुँ और अब लोग दीरे-ःडा का तवा यूज कर रहे हैं नन श्टिक को दीर दीरे में चोद रहे हैं कम कर रहें यूजता तो यहां पर हम इस पतले से बैटर को इस तरीके से गुमाएंगे जैसे धोसा बनाते हैं और आप इस पर कुछ चाहो तो आड़ भी कर सकते हो कोई सब्जी आड़ कर सकते हो बट मैं ऐसी बनाती हूं तो मैंने इसको बस इसी तरीके से फेला दिया है और इसको थोड़ा सा ढख के और बच्चों को भी यह बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे तो आप इसको चाह से अगर इंजॉइ करना चाहतो चाह के साथ भी ले सकते हो सॉस के साथ हरी चटनी के साथ तो आप जैसे चाहो वैसे इसको इंजॉइ कर सकते हो आप लोगों को जरूर पसंद आई होगी थोड़ी भी पसंद आई तो प्लीज एक लाइक जरूर कीज़ेगा मुझे पहली बार देख रहते तो सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा बिल्कुल फ्री है बेल आइकन को जरूर हीट कीज़ेगा ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों सबसे पहले मिल सकें सो फ्रेंड मिलती हूं एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ जल लिए सब तक लिए बाइबाइब टेक करें थांक्स वाचिंग